कई बुद्धिजीवियों ने मुझे प्रश्न किया कि anulom vilom pranayam हम दाएं से सांस लेते हैं, बाएं से छोड़ते हैं, बाएं से लेते हैं, दाएं से छोड़ते हैं, ऐसा क्यों करते हैं जबकि भीतर से दोनों नॉस्ट्रिल एक हो जाते हैं और जाना भी सारा श्वास फेफड़ों में है। ये वाजिब प्रश्न है, लेकिन मैं इसके पीछे का साइंटिफिक थोड़ा सा वैज्ञानिक पक्ष आपके सामने रखना चाहता हूँ। दरअसल हमारे शरीर में बाहर से सेम दिखता है, लेकिन अगर बीच से एक, अगर हम यहाँ से एक रेखा मार करके दोनों अंगों को अंदर से देखें तो बहुत भिन्नता है। दाएं तरफ लीवर है, बाएं तरफ हार्ट है, और हार्ट को जगह देने के लिए फेफड़े ने अपना आकार थोड़ा सिकोड़ लिया है, यानी बायां फेफड़ा, लेफ्ट फेफड़ा थोड़ा छोटा है, जिस वजह से जो बायां नॉस्ट्रल है इसका टेम्परेचर पॉइंट नाइन डिग्री कम है राइट से। ये साइंटिफिक है, आप इसको अपने हिसाब से चेक भी कर सकते हैं। और जब हम anulom vilom pranayam करते हैं बैठ करके, बेशक सांस तो फेफड़ों में ही जाना है, लेकिन जब आपने दायां नथुना बंद करके बाएं से श्वास को भरा तो ज़्यादा श्वास बाएं फेफड़े में जाती है, और जब आप उसको बंद करके दाएं से छोड़ते हैं और फिर दाएं से वापस लेते हैं श्वास, तो वो दाएं फेफड़े में श्वास ज़्यादा जाती है। इस तरह से दाएं बाएं दाएं बाएं का उतार चढ़ाव, अनुलोम विलोम कहते किसको है? अनुलोम मतलब उतार और विलोम मतलब चढ़ाव। तो उतार चढ़ाव की इस जो क्रम में हमारे मस्तिष्क से जो नेगेटिव एनर्जीज हैं वो रिलीज़ होने लगती हैं, बॉडी के अंदर जो मांसपेशियां हैं, जो नर्वस सिस्टम है वो रिलैक्स होने लगता है, बॉडी के अंदर आपस में जो ब्रेन दोनों दायां और बायां हैं वो दोनों सिंक्रोनाइज होने लग जाते हैं, क्योंकि एक तरफ भाव हैं, एक तरफ हमारे भीतर थोड़ी आवेश आवेश है, दोनों का बैलेंस होने लगता है। हमारे भीतर पॉजिटिविटी नेगेटिविटी का एक बैलेंस होने लगता है, और थोड़ी आक्रामक ऊर्जा और थोड़ी आलस्य प्रमाद वाली जो एक हमारे अंदर भावना है, दोनों का एक स्तर बैलेंस आने लगता है। ये इतना साइंटिफिक है, दाएं से लिया बाएं से छोड़ा, बाएं से लिया दाएं से छोड़ा, कि आप श्वास जब एक तरफ से लेते हैं तो पूरे की पूरी अंदर की जो लाइनिंग है नॉस्ट्रल के अंदर की, वो सांस जब उससे टकराता है तो आज साइंटिफिकली प्रूवन हो रहा है, साइंटिफिक डेटा इस पे है, साइंटिस्ट रिसर्च भी कर रहे हैं और बता रहे हैं कि लाइनिंग जो है डायरेक्टली एब्जॉर्ब करती है ऑक्सीजन को। हालांकि ऐसा कोई ये हिपोथेसिस है, अभी उस पर काम चल रहा है, लेकिन ये माना जा रहा है कि वो जब नॉस्ट्रल से अंदर सांस टकराता है तो वो ब्रेन को भी रिलैक्स करता है और उसके साथ साथ हमारे बॉडी के इमोशंस को भी कंट्रोल करता है। कि नासा ही शिरसो द्वारम आयुर्वेद में कहा गया है, तो मतलब नासिका जो है वो सिर का द्वार है, ब्रेन का डोर है, दरवाज़ा है।
इसलिए जब आप anulom vilom करते हैं तो बाएं से सांस खींचा, दाएं से छोड़ दिया, फिर दाएं से वापस लिया, बाएं से छोड़ा, आप बैलेंस महसूस करने लग जाते हैं। आपके भीतर की एनर्जी, आपके भीतर की ऊर्जा एकदम संतुलित होने लग जाती है और आप खुद को पहले से ज़्यादा शांत और रिलैक्स अनुभव करने लग जाते हैं। ये कारण है हम क्यों करते हैं anulom vilom, बजाय इसके कि हम सीधे लंबे सांसें भी ले लें। उसकी भी अपनी एक अहमियत है, कीमत है, वो शुरू में वही करते हैं हम, लेकिन इससे जब हम करते हैं, एक से लिया दूसरे से छोड़ा, तो एक तरह से हमारे दोनों नॉस्ट्रल खुल जाते हैं। और जब दोनों नॉस्ट्रल खुल जाते हैं, कहा जाता है कि ईड़ा और पिंगला ये दोनों नाड़ियां हैं, जब ये दोनों खुल जाती हैं तो हमारे ब्रेन में एक संतुलन आ जाता है और उसी से सुषुम्ना नाड़ी जागृत हो जाती है। सुषुम्ना नाड़ी भावनात्मक है, फिजिकल एग्जिस्टेंस इसकी नहीं है, लेकिन भावनात्मक होने के बावजूद भी सुषुम्ना नाड़ी के जागृत होने से या दोनों नाड़ियों के बैलेंस में आने से हमारे विचार, हमारे डिसीजन, हमारे इमोशंस, सारा कुछ बैलेंस हो जाता है। ये है anulom vilom. नमस्कार।